सब्सक्राइब कीजिए अंजलि न्यूज़ कॉर्नर चैनल को और साथ ही में बेल आइकन को दबाइए ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। खूबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है, जाने कब कौन जिंदगी का हिस्सा बन जाता है। कुछ लोग जिंदगी में मिलते हैं ऐसे जिनसे कभी ना टूटने वाला रिश्ता बन जाता है। जी आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारे गुड विशेस और बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। मोती कभी भी किनारे पे खुद नहीं आते, उन्हें पाने के लिए समुंदर में उतरना ही पड़ता है। अगर आप कुछ ऐसा पाना चाहते हैं जो आपने पहले कभी नहीं पाया, तो आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जो आपने पहले कभी नहीं किया। थोड़ा थोड़ा करके, दिन दिन करके जो आपके लिए बना है वो आपको ढूंढ ही लेगा। दृढ़ निश्चय के साथ सुबह बिस्तर से उठो और मन की संतुष्टि से रात को वापिस आओ। शुरुआत करने का तरीका है कि आप बात करना छोड़ दें और बस काम करना शुरू करें। जिस व्यक्ति में आत्मविश्वास होता है वह दूसरों का भी विश्वास हासिल करता है। आपकी सीमा ये केवल आपकी कल्पना है, क्योंकि आप असीमित हैं। अगर आप कुछ सोच सकते हैं तो यकीन मानिए आप उसे कर भी सकते हैं। केवल उन्हीं के साथ रहना की कोशिश करें जो आपको ऊंचा उठाने वाले हैं। अगर आप एक चैंपियन बनना चाहते हैं तो अपने जीवन में बहुत मजबूत बनिए। जीवन बहुत ही दिलचस्प है। अंत में आपके कुछ महान दर्द आपकी सबसे बड़ी ताकत बन जाते हैं। आप वास्तव में कभी भी किसी और के लिए पर्याप्त नहीं होंगे अगर आप पहले खुद के लिए पर्याप्त नहीं हैं। मन ही सब कुछ है। आप जो सोचते हैं आप बन जाते हैं। जब आप अपनी कीमत जानते हैं तो कोई भी आपको बेकार महसूस नहीं करवा सकता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। तो दिन रहेगा आज का शुक्रवार का दिन, विक्रम संवत 2077, महीना रहेगा फाल्गुन का। कृष्ण पक्ष की जो तिथि बन रही है वो रहेगी आज की पंचमी तिथि, जो कि सुबह के आठ बजकर सत्रह मिनट तक चलेगी। आगे जो है अगले दिन षष्ठी तिथि बन रही है, जो कि अगले दिन के सुबह के छह बजे तक चलती रहेगी और उसके आगे सप्तमी तिथि बन रही है। योग की बात करें तो व्यतिपात योग बन रहा है। रात के जो है ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक ही चलता रहेगा और इसके आगे वरियान योग बना रहेगा।
अब नक्षत्र की बात करते हैं तो ज्येष्ठा नक्षत्र बन रहा है। ये जो है अगले दिन की सुबह के तीन बजकर चवालीस मिनट तक ही चलेगा और इसके आगे जो है मूल नक्षत्र बना रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सूर्य उदय के समय के बारे में। सूर्योदय का समय रहेगा सुबह के छह बजकर दस मिनट पर। सूर्यास्त का समय रहेगा शाम के छह बजकर उनतालीस मिनट पर। चंद्रोदय का जो समय है वो रहेगा ग्यारह बजकर छप्पन मिनट पर। चंद्रास्त का समय रहेगा नौ बजकर इकतीस मिनट पर। ऋतु वही रहेगी वसंत ऋतु। चंद्र राशि रहने वाली है वृश्चिक राशि, जो कि अगले दिन की सुबह के तीन बजकर चवालीस मिनट तक जो है चलती रहेगी। अब बात कर लेते हैं आज के शुभ समय की। शुभ समय का टाइम रहेगा सुबह के सात बजकर चवालीस मिनट से लेकर के नौ बजकर सत्रह मिनट तक। और जो राहु काल का समय है वो रहेगा सुबह के दस बजकर इक्यावन मिनट से लेकर के ठीक दोपहर के बारह बजकर पच्चीस मिनट तक। याद रखिएगा कि राहु काल के समय किसी भी तरह का कोई भी शुभ काम जो है वो जो है आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशि फल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है जो रंग है भाग्यशाली वो रहने वाला है आज का रेड कलर, और जो लकी नंबर है वो नंबर पाँच बन रहा है आज के लिए। काफी दिनों से अटकी हुई बातों में प्रगति नजर आने वाली है। आज आपके द्वारा प्रयत्न भी बढ़ाए जाएंगे, जिसके कारण योग्य व्यक्ति के साथ मुलाकात आज आपकी हो सकती है, जो काम को आगे बढ़ाने के लिए काफी मददगार भी होगी। आज आपको अपना विश्वास और धैर्य बढ़ाने की आवश्यकता है, तो उसको जरूर बढ़ाइएगा। फिलहाल परिस्थिति मिश्रित फलदायक है, इसके लिए छोटी बातों से फौरन हार मत मानेगा। अगर आपने जल्दी ही हार मान ली तो अच्छी बात नहीं होगी, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको हर परिस्थिति में डट कर रहना है और आप वो सब कुछ कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। वहीं आज घर में किसी धार्मिक आयोजन से रिलेटेड प्लानिंग्स वगैरह चलने वाली है। पिछले कुछ समय से चल रही प्रॉब्लम्स पे भी आज आपको राहत मिल सकती है। काम की अधिकता रहेगी, लेकिन आप अपनी कार्यकुशलता और ऊर्जा से उन्हें संपन्न करने में भी सक्षम रहेंगे। साथ ही में आज बच्चों के करियर को लेकर चिंता रह सकती है, लेकिन समय आने पर परिस्थितियां आपके अनुकूल भी होती नजर आने वाली है। पड़ोसियों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर आज विवाद विवाद हो सकता है, तो बेहतर होगा कि दूसरों की जो प्रॉब्लम्स हैं ज़रा उनसे दूरी बनाकर रखिए, तभी आपके लिए बेहतर रिजल्ट मिल सकते हैं आपको।
वहीं आज अधिकतर बातें आपके मन के हिसाब से ही हो पाएंगी, फिर भी जिन बातों में आपको प्रगति नहीं नजर आ रही, ऐसी बातों की वजह से अधिक नाराजगी भी रह सकती है। वर्तमान में रहकर जितना समय आपको मिला है उसमें आपको जो है अपने काम में जो है फोकस रखना पड़ेगा। ज़रा ध्यान दीजिए। दोस्तों के द्वारा आपको गलत मार्गदर्शन भी मिल सकता है, इसलिए किसी पर भी आपको जो है फौरन विश्वास बिल्कुल भी नहीं कर लेना चाहिए। साथ में आज समय भावुकता की बजाय व्यवहारिक सोच रखने का है। आप पूरी मेहनत से, पूरी लगन से अपने लक्ष्य को हासिल करने में काफ़ी सामर्थ्य हासिल कर पाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। इसके साथ ही आज किसी संबंधी के यहाँ उत्सव में शामिल होने का मौका मिल सकता है, ये मौका मत गंवाइएगा। आज बातचीत करते समय भी आपको उचित शब्दों का प्रयोग करना होगा, नहीं तो कोई वाद विवाद जैसी स्थितियां भी हो सकती हैं। आज संतान से रिलेटेड परेशानी हो सकती है। आपको जो है अब उनके मनोबल को बढ़ाना है, ये आपका दायित्व है। अपने बच्चों की सुने कि उनको क्या ज़रूरत है, क्या कहना चाहते हैं, ताकि वो भी शेयर कर सकें और आप भी उनको समझकर उनकी जो प्रॉब्लम्स है, दिक्कत है, उनको आप दूर कर पाएँ। तो इस चीज़ पर आपको आज के दिन फोकस अवश्य करना चाहिए। तो इसी के साथ ही अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर आज के दिन आपका कहता है कि इस समय मार्केटिंग और मीडिया से रिलेटेड जो काम है उनमें अपना ज़्यादा समय प्लीज़ प्लीज़ फजूल ज़ाया मत कीजिएगा। टीवी देखते समय ज़्यादा फजूल मत की, मत कीजिए अपना टाइम। रियल लाइफ में जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है उसको ज़रा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अभी किसी नए काम में हाथ डालने के लिए समय भी अनुकूल नहीं है। अचानक ही किसी व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। बिजनेस व्यक्ति, जो बिजनेस से रिलेटेड जुड़े जो व्यक्ति हैं उनसे आप काफ़ी अच्छी प्लानिंग्स जो हैं उनके आदान प्रदान कर सकते हैं, जिससे रिलेटेड आप कुछ नए नतीजे पर पहुंच सकते हैं। इसी के साथ ही आज सितारे ये भी कहते हैं कि काम की जगह गलत लोगों के साथ संगत आपके लिए बड़ा नुकसान कर सकती है। इसलिए जहाँ पर आप काम करते हैं, आपका बिजनेस है, वहाँ पर भी आपको जो है अपना जो, जो आप जैसे मित्र वगैरह हैं या फिर साथ काम करने वाले हैं, उन्हें से रिलेशन रखिए जो पॉजिटिव हैं, जो अच्छी हैं, जो जिनकी संगत अच्छी है। तो प्लीज़ आपको ये चीज़ समझनी होगी। इसके साथ ही आज प्रॉपर्टी से रिलेटेड बिजनेस में सावधानी बरतनी अवश्य हो आपको, तो ज़रूर बरतिए। कोई भी डील करने से पहले पेपर वर्क जो हो उसे ज़रा अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। आज नौकरी पेशा लोगों को किसी प्रोजेक्ट पर टीम वर्क पे काम करना अच्छा लग सकता है, बहुत ही बढ़िया नतीजे भी मिल सकते हैं टीम वर्क में।
काम से रिलेटेड ज़िम्मेदारी बढ़ने की वजह से व्यक्तिगत जीवन के लिए वक्त निकाल पाना आपके लिए थोड़ा कठिन हो सकता है, लेकिन आपको अपने लिए समय निकालना पड़ेगा, तभी आप अपने लिए और अपनों के लिए समय निकाल पाएँगे। तो प्लीज़ थोड़े दिन दिनों में आपको ऐसा कुछ बनाना होगा, प्रोग्राम वगैरह, आपको अपनी पूरी जो डेली आपकी ज़रूरतें हैं उसको भी देखिए कि आपको क्या चाहिए अपने पर्सनल लाइफ में। बिजनेस भी करें लेकिन वो भी बहुत ज़रूरी है। तो इसी के साथ ही करियर की बात हो गई और अब बात करते हैं आज की लव लाइफ की। लव लाइफ आज आपके बारे में कहती है कि आज जीवन साथी और परिवार वालों का सहयोग घर के वातावरण को अनुशासित जो है वो बनाकर रख सकता है। पार्टनर का आज आपको पूरा सहयोग मिलेगा और बच्चों का भी। पार्टनर से रिलेटेड चिंता किसी प्रकार की आपको सता सकती है। आज पारिवारिक वातावरण जो है काफ़ी लोगों के लिए ज़्यादातर खुशनुमा ही बना रहेगा। विवाह के योग्य जो व्यक्ति हैं उनके लिए काफ़ी उचित रिश्ता भी आ सकता है जो कि आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो ये बात कर ली हमने अभी लव लाइफ की और अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य कहता है कि इस समय तनाव का प्रभाव आपकी कार्यक्षमता पर, आपके मनोबल पर असर पड़ सकता है। योगा करें, मेडिटेशन करें, बल्कि आज जो अभी माहौल है उसके लिए तो योगा मेडिटेशन बेहद ज़रूरी है। साथ में आज मन में आ रहे नेगेटिव विचारों का परिणाम आपके स्वास्थ्य पर दिख सकता है। साथ ही में आज सितारे कहते हैं कि आज सेहत तो ठीक रहेगी ही, फिर भी अधिक जो है आपको तला हुआ जो है मसालेदार भोजन है वो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ज़्यादा काम के बोझ की वजह से शारीरिक और मानसिक थकान वगैरह हो सकती है, इसलिए काम के साथ साथ अपने खुद का भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो इसी के साथ ये बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज के लिए विशेष उपाय आज आपके लिए कहता है कि आज आपको गुप्त रूप से सेवा करनी चाहिए, चाहे तन की सेवा है, मन से है या फिर धन से है, सेवा ज़रूर करें, चाहे किसी मंदिर में करें, गुरुद्वारे में करें या फिर आप किसी सत्संग घर में करें, जहाँ भी आप जाते हैं जिसमें आपकी श्रद्धा है वहाँ पर आप गुप्त रूप से सेवा ज़रूर कीजिएगा। आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा और अपने इष्ट देव की आपको प्रसन्नता भी हासिल होगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।